नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि bank Nifty कल 30 जनवरी के दिन कहाँ पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले जान लेते हैं मार्केट ने फ्राइडे के दिन कहाँ पे कामकाज किया, आपका दिन कैसा रहा। दोस्तों, पहले तो मार्केट ने हमें bank Nifty में एक गैप डाउन ओपनिंग दी टुवर्ड्स 41,400 लेवल्स के आसपास। दोस्तों, उसके बाद अगर आप नोटिस करेंगे पहले पाँच मिनट में एक भयंकर रेड कैंडल, भयंकर फॉल जिसको बोलते हैं, मतलब आप अगर इस कैंडल का साइज जाकर देखोगे तो आपको यहाँ पर बिलीव नहीं होगा कि ये जो पहली कैंडल बनी थी ये 632 पॉइंट की कैंडल थी, मतलब 632 पॉइंट्स का फॉल हमने गैप डाउन के बाद इस कैंडल में देखा। दोस्तों, उसी बात मार्केट ने इमीडिएटली इस कैंडल को गिराने के बाद एक पुल बैक लिया। पुल बैक लेने के बाद मार्केट फिर यहाँ पर नीचे की तरफ एक जर्नी यहाँ पर कंटिन्यूअस करती रही। तकरीबन 12 बजे फिर मार्केट ने एक बार पुल बैक लिया, बायर्स ने ट्राई किया मार्केट को ऊपर लेके जाने के लिए, लेकिन कामयाब नहीं रहे। और तकरीबन डेढ़ बजे फिर मार्केट यहाँ पर नीचे की तरफ एक रुख करती हुई जाने लग पड़ी। तकरीबन ढाई बजे मतलब 2:30 के आसपास मार्केट ने एक डब्ल्यू पैटर्न बनाने की कोशिश भी की और यहाँ पर 40,400 का लेवल दोबारा अचीव किया। क्लोजिंग दिन की 40,345 लेवल्स के आसपास बंद हुई है। अब पहला कारण आप लोगों के दिमाग में ये होगा कि मार्केट गिर क्यों रही है। दो दिन में हमने bank Nifty के अंदर 3000 पॉइंट्स का एक ब्लड बाथ मार्केट में देखा है, सिर्फ दो दिन के अंदर, टू डेज में। अब ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, मार्केट में यहाँ पर एक न्यूज़ चल रही है जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट, एक रिसर्च यूएस में कंपनी है जो एक शॉर्ट सेलर है बेसिकली, उसने एक अपनी अपनी रिसर्च रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें उसने दावा किया है कि अडानी ग्रुप के जो शेयर्स हैं वो काफ़ी मैनिपुलेटेड है और यहाँ पर आर्टिफिशियली हाइक्ड है, 85% ओवर वैल्यूड है। अब इसकी वजह से पूरा बैंकिंग सेक्टर इस टाइम पर मार्केट में प्रेशर में है, क्योंकि काफ़ी बैंक्स ने अडानी ग्रुप को एक अच्छे खासे लोन्स भी दिए हुए हैं और यही मार्केट के अंदर एक फियर एंड पैनिक सिनेरियो बनाकर बैठा हुआ है। और ये जो आप मार्केट में फॉल देख रहे हो ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक मार्केट में पैनिक सेलिंग चल रही है।
अब क्या ये पैनिक सेलिंग आगे कंटिन्यू रहेगी या नहीं रहेगी, अब हम उस पर बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ग्लोबल मार्केट्स की, देख लेते हैं मार्केट कहाँ पर ओपनिंग देने वाली है। तो ग्लोबली अगर हम बात करें, डाउ जोन्स बिल्कुल फ्लैट बंद हुआ है। अगर हम यहाँ पर एस एंड पी इंडेक्स की बात करें वो भी बिल्कुल फ्लैट बंद हुआ है। नैस्डैक की बात करें तो नैस्डैक में एक रैली देखने को मिली 115 पॉइंट की। अगर हम एस जी एक्स निफ्टी की बात करें तो एस जी एक्स निफ्टी भी यहाँ पर प्लस थर्टी में फ्लैट बंद हुआ है। तो ये सभी चीज़ें bank Nifty के अंदर आपको एक फ्लैट ओपनिंग देती हुई नज़र आ रही हैं। अब क्या मार्केट आगे गिरेगी? अब ये इन सभी क्वेश्चन का आंसर मार्केट में छुपा हुआ है। अगर मार्केट में नीचे के लेवल्स पर बाइंग आती है तो डेफिनेटली हम मार्केट को एक रिट्रेसमेंट देते हुए ऊपर देख सकते हैं, अदरवाइज ये ट्रेंड कंटिन्यू रह सकता है। आपको बस ये याद रखना है मार्केट में कि अभी ट्रेंड लाइन मार्केट फॉलो करने की कोशिश करेगी। अगर मान लीजिए मार्केट के अंदर पहली कैंडल आपको forty thousand, forty thousand five hundred, चालीस हज़ार पाँच सौ इस लेवल के ऊपर जाती हुई नजर आए तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर कॉल की पोजीशंस में कुछ टारगेट्स देखने को मिल जाएंगे मार्केट में। bank Nifty के अंदर पहला टारगेट आपके पास होगा ऊपर की तरफ बीएन में 40,600 और दूसरा टारगेट होगा 40,700। ये दोनों ही टारगेट्स अगर आप देखोगे कल की डेली सीपीआर में आपको में फंसेंगे, क्योंकि उसके ऊपर फिर मार्केट के अंदर वीकली सीपीआर भी है। पुट की पोजीशन हम तब लेंगे जब मार्केट मान लीजिए फ्लैट ओपन होने के बाद नीचे आना शुरू करता है और 40,200 का ये लेवल इसको मार्केट ब्रीच करने की पूरी पूरी कोशिश करता है, तब भी थोड़ा सा हम यहाँ पर सेफ प्ले करेंगे। मार्केट के अंदर पुट पोजीशन हम तभी बनाएंगे जब मार्केट आज के दिन का लो जो कि तकरीबन 40,148 ये लेवल है, इसके नीचे अगर मार्केट सस्टेन करती है तो पुट की पोजीशन, फिर टारगेट्स आपके इंट्राडे में 40,000 और 39,900 तक के भी देखने को मिल सकते हैं। आपको सिर्फ ये याद रखना है, आपको पुट की पोजीशन सिर्फ और सिर्फ डे लो ब्रेक होने के केस में ही आपको लेनी है, अदरवाइज आप पुट की पोजीशन मार्केट में यहाँ पे थोड़ा अवॉइड करेंगे, तभी लेंगे या तो मार्केट डे लो को ब्रेक करे या मार्केट आपको यहाँ पर 40,700 के लेवल से रिजेक्शन लेते हुए नीचे आए, नीचे आए, तब आप एक पुट की पोजीशन बना सकते हैं।
क्योंकि हो सकता है मार्केट में आपको एक ये जो सेलिंग में प्रॉफिट बुकिंग की एक रिट्रेसमेंट देती हुई ऊपर नजर आए, तो वहाँ पर फिर ये ऊपर के लेवल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूँ डेफिनेटली आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.